तो वेलकम है दोस्तों। चलिए आज हम लोग बात करने वाले हैं कि धनबाद ज़िला में होमगार्ड, सॉरी यार, Dhanbad jila में जो मनरेगा की भर्ती आई है इसको कैसे भरना है आपको ऑनलाइन, ठीक है। तो Dhanbad jila MANREGA की वैकेंसी को ऑनलाइन कैसे फिलअप करना है, इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल आ जाना है, ठीक है। अपना मोबाइल या लैपटॉप जो भी है उसको ऑन कर लेना है। गूगल में आने के बाद यहाँ पे सर्च करना है आपको धनबाद डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। सिंपली आप धनबाद लिख दीजिए, चाहे धनबाद डिस्ट लिखिए, ठीक है। इस तरह से धनबाद डिस्ट्रिक्ट लिख के सर्च मारिए। अब देखिए सर्च मारने के बाद इसको ऊपर उठाना है आपको, और यहाँ पे जैसे ही ऊपर उठाएंगे तो आपके सामने ये धनबाद ज़िला का वेबसाइट आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए भारतीय तिरंगा झंडा साइन होगा, district Dhanbad government of Jharkhand लिखा होगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है रिक्वायरमेंट वाले ऑप्शन पे, ठीक है। ये जो रिक्वायरमेंट का ऑप्शन है इसी पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने ये पेज ओपन होगा, इसको ऊपर उठाना है और यहाँ पे देखिए Dhanbad jila MANREGA का फॉर्म आया हुआ है, district rural development agency Dhanbad MNREGA, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक लिंक है, click here to apply online, इसी पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। Click here to apply online, okay पे क्लिक कीजिए एंड आपका नेक्स्ट प्रोसेस यहाँ पे खुल जाएगा। अब क्या करना है, इसको ऊपर उठाना है, ठीक है। ऊपर उठाइए और देखिए यहाँ पे है आपका अप्लाई ऑन नाउ पे क्लिक करना है, ठीक है। अप्लाई नाउ इस पे क्लिक कीजिएगा। अब देखिए आपके सामने यहाँ पे आ गया, यहाँ पे ये सारी चीज़ें देनी है। पहले हम बता देते हैं क्या क्या देनी है। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है। उसके बाद लॉगिन करना होगा। पहले आपको अपना पर्सनल डिटेल देना होगा, नेक्स्ट आपको यहाँ पे अपना एजुकेशन डिटेल देना होगा, फिर आपको यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट करना होगा, फिर प्रिंट लेना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन कहाँ पे होगा, तो यहीं पे होगा। चलिए देखते हैं कहीं पे है। ये देखिए नीचे में है रजिस्ट्रेशन। यहाँ पे सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन नेम चुनना होगा, ठीक है। इसको मैं साइड कर लेता हूँ। तो इसको यहीं पे सेम टू सेम इस पर क्लिक कर देना है। ऊपर वाला एक ही ऑप्शन आएगा डिस्ट्रिक्ट रूरल, इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे अपना पोस्ट को चुन लेना है कि ये किस पोस्ट पे आप अप्लाई करना चाहते हैं, अकाउंट असिस्टेंट, कंप्यूटर असिस्टेंट, ठीक है, टेक्निस, फिर है आपका टेक्निकल असिस्टेंट या फिर टेक्निकल असिस्टेंट जाइए। तो यहाँ पे मैं अप्लाई कर रहा हूँ आपका अकाउंट असिस्टेंट पे, ठीक है। किसी भी एक पोस्ट पे मैं अप्लाई करके आपको दिखा देता हूँ, सेम टू सेम प्रोसेस रहेगा। तो अकाउंट असिस्टेंट पे मैं यहाँ पे अप्लाई करके आपको दिखा दे रहा हूँ। अब आपको यहाँ पे जो है अपना एप्लीकेंट नेम देना है, पूरा का पूरा नाम देना है, ठीक है। कैपिटल लेटर्स में पूरा नाम लिखिएगा। सपोज that मेरा नाम है SAGAR SAW या फिर सागर कुमार साव, तो मैं दोनों जो भी आपका नाम पूरा फुल नेम देना है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे इसको आना है, ये तेईस वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो आपका यहाँ पे साल चुनने को देगा, ठीक है। जो भी साल है आपका साल सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिस वर्ष आप पैदा हुए हैं। फिर आपको यहाँ पे मंथ चुनना है, ठीक है। और फिर आपको फाइनली डेट पे क्लिक करना है। जैसे मैं सपोज that आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। ये मैंने 2001 सेलेक्ट कर रहा हूँ और ये कोई भी डेट मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ एक, और यहाँ पे ग्यारह पे क्लिक कर दिया तो ये देखिए डेट आ गया, ठीक है। बाकी ये मेरा रियल नहीं है, मैं आपको डेमो दिखा रहा हूँ। फिर आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है, फिर आपको अपने मोबाइल नंबर देनी है और ये मोबाइल नंबर बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और ईमेल आईडी भी बहुत ज़रूरी है, तो वैसा दीजिएगा जो आपके साथ रहता हो, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए ईमेल आईडी देने के बाद यहाँ पे आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। देखिए मैंने सब कुछ कर लिया है, अब रजिस्टर पे क्लिक कर दे रहा हूँ, ठीक है, आपके सामने। तो यहाँ पे लिख रहा है कि रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली डन, ठीक है। आपको ओके पे क्लिक करना है और आगे बढ़ना है। अब आपके सामने देखिए आपका जो यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी आ गया होगा और पासवर्ड भी आ गया होगा। इन दोनों को स्क्रीनशॉट ले लेना है और आपको नोट करके भी रख लेना है और इस क्लोज पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप क्लोज पे क्लिक कीजिएगा आप यहाँ पे आ जाइएगा फिर से होम पेज पे। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पे एप्लीकेंट आईडी पे क्लिक करना है, ठीक है। फिर यहाँ पे अपना पासवर्ड देना है, जो अभी दो चीज़ आया था ना आपके सामने, उसी दोनों चीज़ों को टाइप करना है। तो चलिए आपको टाइप करके दिखाते हैं। तो देखिए मैंने सब कुछ डाल दिया है एंड फाइनली लॉगिन पे जैसे ही क्लिक कर रहा हूँ, आपके सामने देखिए यहाँ पे अब मेरा आ रहा है पर्सनल डिटेल वाला ऑप्शन, ठीक है। पर्सनल डिटेल पे ये बॉक्स आ गया, धीरे धीरे एजुकेशनल डिटेल पे आएगा, फिर आपका upload documents and print out पे आएगा, ठीक है। तो चलिए हम आपको आगे बढ़ाते हैं। तो फर्स्ट में आपका यहाँ पे आएगा पर्सनल डिटेल, ठीक है। पर्सनल डिटेल में आपको आपका नाम फिलअप रहेगा, आपको अपना फादर नाम टाइप करना है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ टाइप करनी है आपको, सॉरी डेट ऑफ बर्थ तो टाइप ही रहेगा। जेंडर सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस जेंडर से हैं, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे मैरिटल स्टेटस, आप शादीशुदा हैं या अविवाहित हैं, सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो सिंगल है या मैरिड है। नेक्स्ट आपको सेलेक्ट करना है कैटेगरी, ठीक है। आप किस कैटेगरी से हैं, आप एस टी एस सी या ओ बी सी हैं, फिर भी आप जनरल से फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ हो गई। नेक्स्ट आपको यहाँ पे फिजिकल हैंडीकैप है तो यस कीजिएगा, नहीं है तो नो पे क्लिक कीजिएगा।
फिर आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइप पे सिलेक्ट करना है कि आप क्या देना चाहते हैं डॉक्यूमेंट के आधार पे, Aadhaar card, voter ID card, PAN card, driving licence या अदर्स, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे देखिए आइडेंटिटी मार्क वन रहेगा, इसमें आपको बताना है कि आपके कोई दो साइन, फिर आइडेंटिटी मार्क टू में दूसरा साइन। जैसे कि मेरे एक गले पे बचपन पे यार क्या बताऊँ कि मैं आग ताप रहा था और एक बार आ, गला में मेरा जल गया था, तो मैं लिखूँगा a burning sign of a neck, ठीक है, on my neck, sorry a burning sign जो भी है आप लिख लीजिएगा, a burning sign on a neck. किसी का तिल होता है, ठीक है, मॉल ऑन नोज, किसी का लिप में होता है, ओंठ में होता है, किसी का हाथ में होता है, ठीक है। तो ये सब आपको साइनिंग देने हैं। फिर यहाँ पे आपको अपना प्रजेंट एड्रेस देना है। यहाँ पे एड्रेस में आप अपना विलेज, पोस्ट और पुलिस स्टेशन, ये तीन चीज़ दे लीजिएगा। फिर डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा, फिर अपना state Jharkhand and pin code अपना टाइप कर देना है, ठीक है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो इस पर क्लिक कर दीजिएगा, ये अपने आप फिलअप हो जाएगा, ठीक है। अपने आप जैसे ही आप एक को भरेंगे ये अपने आप फिलअप हो जाएगा। दोनों अगर अलग अलग है तो आपको फिलअप करके यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, मैं इतना ही दूर तक बढ़ता हूँ, आगे आप लोग कर लीजिएगा, मैंने जितनी ज़रूरत की चीज़ें थी सब कुछ बता दिया है, ठीक है। और आप लोग डेफिनेटली कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो इतना तो जानते ही होंगे, बीकॉम के हैं, ठीक है। और कंप्यूटर साइंस हैं तो आपको तो कंप्यूटर के बारे में नॉलेज रखना ही पड़ेगा, ठीक है। या फिर आप लोग जिस भी पोस्ट पे हैं, इंजीनियरिंग, जूनियर इंजीनियरिंग, चाहे टेक जो भी है, असिस्टेंट इंजीनियर के भी भर रहे हैं, फिर भी आप लोग फॉर्म को सेम टू सेम प्रोसेस से भर लीजिएगा। के बी साइज में आपका 300 के बी के आसपास आ सकता है, देख के भर लेना है आपको, ठीक है। इसी तरह से आपका प्रोसेस बढ़ते जाएगा एंड फाइनली आपका फॉर्म जो है यहाँ पे फिलअप हो जाएगा। एजुकेशनल डिटेल एंड फाइनल में आपको प्रिंट आउट देगा, ये प्रिंट आउट ले लेना है। यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट में आपको जो है अपना टेंथ, ट्वेल्थ जो भी किया है, ग्रेजुएशन, आपके पास अगर I T I diploma किए हैं तो डिप्लोमा, बी बी टेक किए हैं तो बी बी टेक का डिग्री, ठीक है, ऑनर्स किए हैं, कोई कंप्यूटर सर्टिफिकेट है उसको डिग्री, जितना है सब डाल देना है, ठीक है। और आपका एफिडेविट भी इसी अपलोड डॉक्यूमेंट में ही लगेगा, ठीक है। एजुकेशनल डिटेल में आपको सब देना है, अपना टेंथ कहाँ से किए हैं, कब किए हैं, कितना परसेंट आया, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको देनी पड़ेंगी। और जब आपका फाइनल प्रिंट आउट हो जाए तो आप लोग इस लॉग आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे जो ऑप्शन देख रहे हैं और लॉग आउट हो जाइएगा, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा, पूरा तो नहीं बोलेंगे क्योंकि मैंने आधा ही आपको फॉर्म को बताया है दिखा के, क्योंकि देखिए ज़्यादा आदमी तो फॉर्म अप्लाई नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे रोजगार सेवक की वैकेंसी नहीं है, बीपीओ का वैकेंसी नहीं है, ब्लॉक प्रोग्राम ऑफिसर की, ठीक है, केवल कुछ ही पद हैं।
तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई कीजिए। और साथ ही अगर आपका कोई दोस्त रखता हो इस प्रकार का क्वालिफिकेशन तो उन तक भी शेयर कीजिएगा। ऐसा मत सोचिएगा कि यार अभी बोल देंगे तो फिर उसका नौकरियाँ हो जाएगा, हम मेरा नहीं होगा। <laughs> नहीं दोस्त, एग्ज़ाम हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे मेरिट होता तो आप ऐसा कर सकते थे, लेकिन एग्ज़ाम होगा तो बहुत सारे डेफिनेटली भरेंगे, तो आपका दोस्त भी रहेगा तो क्या होगा, दोनों के साथ में करेंगे नौकरी। अब मालूम नहीं किसका लगेगा यार, किसका नहीं लगेगा। चलिए जो भी है, thank you, आपने वीडियो को इतना दूर तक देखा इसलिए। एंड अगर आपको कोई दिक्कत होती है आने आगे फ्यूचर में इस वीडियो में तो कमेंट कीजिएगा, हम आपको कमेंट देखेंगे और उसके अनुसार आपको आंसर देंगे। Thank you. और अभी मैं आपको अपना फेस नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि कुछ प्रॉब्लम है, मतलब यार थोड़ा प्लस्तरा वगैरह करवा लेते हैं रूम को, उसके बाद ही आपको बताएंगे, ठीक है।